जय जोहार संगवारी हो, मैं हूं बबीता। CHHATTISGARH DARSHAN देखैया हमर जम्मो दर्शक मन के स्वागत हवे। संगवारी हो, बीते दू बछर ले हमन कोरोना काल ले लड़ेन और कोरोना ले थोड़को राहत का मिले रहिस कि कोरोना के एक ठन नवा वेरिएंट ओमिक्रॉन आगे, जे ह एक दूसर मा बड़ तेजी ले फैलत हवे। भारत सरकार ह कोरोना ले बचाए खातिर 18 प्लस के सबो लोगन मन ला कोरोना रोधी टीका लगवाइन और बाचे लोगन मन ला अपील करत हन कि ओमन ह घलो जल्दी ले जल्दी कोरोना रोधी टीका ला लगावव और अपन जिम्मेदारी ला निभावव। और यही क्रम में 15 ले 18 बछर के सब्बो किशोर मन ला घलो कोरोना रोधी टीका लगाए जात हवे। और ये कोरोना रोधी टीकाकरण के अभियान में सबो लोगन मन ला शामिल करे बर आह्वान करत हुए CHHATTISGARH DARSHAN के आज के अंक में देखबो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हा किसान सम्मान निधि के 10वां किस्त जारी करिन। 10 करोड़ ले ज्यादा किसान परिवार मन ला मिलही फायदा। छत्तीसगढ़ में घलो 15 बछर ले 18 बछर के जम्मो किशोर मन ला लगाए जात हवे कोरोना रोधी टीका। नक्सल प्रभावित क्षेत्र मन में पुलिसकर्मी मन ह करत हे सराहनीय कारज। नवा बछर के मिलन समारोह के मौका में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ह कहिन। गांव मन में दलहन और तिलहन के फसल ला बढ़ावा दे खातिर बिलासपुर के कोटा में आयोजित होइस बीज मेला। और नो प्लास्टिक अभियान ला बढ़ावा दे खातिर रायपुर में चलाए जात हवे बर्तन बैंक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हा नवा बछर के पहली दिन प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के 10वां किस्त ला जारी करिन। कोरोना काल के बेरा में सबो किसान परिवार मन ला सहायता दे खातिर हर चौथा महीना में 2000 रुपया के सहायता दे जाथे। ये सहायता हा किसान परिवार मन ला 9 किस्त के रूप में दे जा चुके हैं। अब 10वां किस्त ला सीधा ओकर मन के खाता में भेजे जाही, जेकर से किसान मन ला वित्तीय सहायता मिल सके। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम ले प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत में वित्तीय सहायता के 10वां किस्त ला जारी करीन। श्री मोदी हा 10 करोड़ ले ज्यादा किसान परिवार मन ला 20,000 करोड़ रुपया ले ज्यादा के राशि दीन। प्रधानमंत्री हा कहिन कि हमर आर्थिक विकास दर हा वर्तमान बेरा में 8% ले ज्यादा हवे। देश में रिकॉर्ड विदेशी निवेश आए हवे। वो कहिन कि वर्तमान में अर्थव्यवस्था हा कोरोना काल ले पहली के तुलना में बने हवे।
आज बहुत से इकोनॉमिक इंडिकेटर्स उस समय से भी अच्छा कर रहे हैं जब कोरोना हमारे बीच नहीं था।
आज हमारी अर्थव्यवस्था की विकास दर 8% से भी ज्यादा है। भारत में रिकॉर्ड विदेशी निवेश आया है। हमारी विदेशी मुद्रा, मुद्रा भंडार रिकॉर्ड स्तर पर पहुंचा है। जीएसटी कलेक्शन ने भी पुराने रिकॉर्ड ध्वस्त कर दिए हैं। निर्यात और विशेषकर कृषि के मामले में भी हमने नए प्रतिमान स्थापित किए हैं।
श्री मोदी ह करीब तीन सौ इक्यावन किसान उत्पादक संगठन मन ला चौदह करोड़ रुपया ले ज्यादा के इक्विटी अनुदान जारी करे गिस। एखर ले एक लाख चौबीस हजार ले ज्यादा किसान परिवार मन ला फायदा होही। इही बीच प्रदेश के किसान मन ह प्रधानमंत्री ला सम्मान निधि के दसवां किस्त जारी करे बर धन्यवाद ज्ञापित करिन।
ये किस्त मतलब 2000 रुपया मतलब मानो ऐसा है कि एक उपहार है किसानों के लिए। पहले किसान एक एक दस दस बीस बीस चालीस चालीस पचास पचास रुपए के लिए तरस जाता था, समय पे पैसा नहीं मिलता था। आज किसान को डायरेक्ट खाते में 2000 रुपये आना, उस पैसे से किसान अपना बीज, ट्रैक्टर के लिए दवाई, ट्रैक्टर के लिए डीजल है, अपने बच्चों के लिए कॉपी किताब पेन ले सकता है। ये छोटी रकम नहीं है। आज करोड़ों लाखों किसान इससे लाभान्वित होते जा रहे हैं।
आप मन ला बता दें कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत म पंजीयन किसान मन ला हर बछर छह हजार रुपया मिलथे। केंद्र सरकार ह ये रकम ला दू दू हजार करके किस्त के तौर म बछर भर म तीन दारी म किसान मन के खाता म ऑनलाइन के माध्यम ले भेजे जाथे। देश भर में बाढ़त ओमिक्रॉन संक्रमण के बीच अब पंद्रह ले अठारह बछर के जम्मो किशोर मन ला कोरोना रोधी टीका लगाए जात हवे, जेखर बर छत्तीसगढ़ में दू हजार ले ज्यादा टीकाकरण के केंद्र बनाए गे हवे और एकर जम्मो तैयारी के जायजा ला रायपुर के कलेक्टर सौरभ कुमार ह खुदे लीन और बताइन कि फरवरी महीना तक म जम्मो किशोर मन ला कोरोना रोधी टीका लगाए के लक्ष्य ला राखे गे हवे। छत्तीसगढ़ के संगे म ही देश भर में पंद्रह बछर ले अठारह बछर के सब्बो किशोर मन ला कोरोना रोधी टीका लगाए के शुरुआत होगे। ए समूह में सिर्फ कोवैक्सीन के टीका दे जाथे। छत्तीसगढ़ प्रदेश में पंद्रह ले अठारह बछर के किशोर मन ला टीका लगाए बर दू हजार ले ज्यादा टीकाकरण केंद्र बनाए गे हवे। जिला कलेक्टर ह ये घलो कहिन कि फरवरी महीना तक ले जिला में पंद्रह ले अठारह बछर के सब्बो किशोर मन के टीकाकरण के लक्ष्य ला राखे गे हवे।
बेसिक रूप से हम लोगों ने सभी जितने भी स्कूल हैं हमारे हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी स्कूल, उनको हम लोगों ने एक सप्ताह के अंदर सभी स्कूलों को कवर करने के लिए कार्य योजना बनाई हुई है। उसके अंतर्गत आज टोटल छियासी टीमें पूरे जिले में काम कर रही है। आज यहाँ पर 500 से ज़्यादा बच्चों को टीका लगाया गया है और प्लान यही है कि हम आने वाले एक सप्ताह में पूरे बच्चों को कवर कर लें, 15 से 18 साल की उम्र वाले।
ए मौका में रायपुर के शासकीय सशिक्षा पॉलिटेक्निक के प्राचार्य डॉक्टर विकास दुबे ह कहिन कि कॉलेज मन म टीकाकरण के शुरुआत हो गए हवे, जे।
दू दिन के भीतर म सब्बो किशोर मन ला टीका लगाए के लक्ष्य राखे गे हवे। उहें टीका ला लगवाए बर पहुंचे किशोर मन ह कोरोना ले बचाव खातिर टीकाकरण ला बहुते जरूरी बताइन और कहिन कि टीका ह पूरा तरह ले सुरक्षित हवे और टीका लगवाए के बाद ओमन ला कोनो तरह के परेशानी नहीं हुआ थे।
आज हमारे हमारे कॉलेज में पंद्रह से अठारह साल वाले लोग के लिए को मतलब वैक्सीनेशन का प्रारंभ हुआ है, जिससे हम हम लोग को कोवैक्सीन का पहला डोज लगा है, जिससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। ये बिल्कुल सुरक्षित है।
अब ऐसने ही किशोर मन ला टीका लगाए बर गरियाबंद जिला में घलो बड़ स्तर में तैयारी करे गे हे। एखर संबंध में जिला चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर एन आर नवरत्न ह बताइन कि दू दिन के भीतर में जिला के सैंतीस हजार ले ज्यादा लइका मन के टीकाकरण के लक्ष्य ला राखे गे हवे। अब एती महासमुंद जिला में घलो लगभग पैंसठ हजार किशोर मन ला टीका लगाए बर स्वास्थ्य विभाग ह एक सौ अंठावन टीकाकरण केंद्र बनाए हवे, जिला कलेक्टर डोमन सिंह ह टीकाकरण केंद्र मन के निरीक्षण करिन। उहें महासमुंद के ब्लॉक चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर अनुरुद्ध कसार ह बताइन कि एक ठन टीका केंद्र में 124 किशोर मन ला टीका लगाए जाना हवे। उहें टीका ला लगवा चुके किशोर मन ह बताइन कि ओ मन ह घलो टीका ला लगवाए के अगोरा म रहिन, जेन आज पूरा होगे और कहिन कि हमर उम्र के सब्बो लइका मन ला जल्दी ले जल्दी कोरोना रोधी टीका लगवाना चाहिए।
ठीक लग रहा है, ऐसा कोई वो नहीं है। मैं अपने मम्मी-पापा सबको देखी थी कि वो लोग वैक्सीन लगवा रहे हैं और वो लोग वैक्सीनेटेड हो गए हैं। तो मुझे भी ऐसा लगा कि मुझे भी वैक्सीन लगवानी चाहिए और आज फाइनली मुझे वैक्सीन लग गई और मैं वैक्सीनेटेड हो गई। और मैं सबको यही कहूँगी कि वो लोग वैक्सीन लगवाएँ और भारत से कोरोना को हटाएँ।
अभी तो सब ठीक लग रहा है। बहुत ही अच्छा निर्णय है केंद्र सरकार का कि बच्चों को वैक्सीन लगाया जाए। इस नए वेरिएंट से बच्चों को सबसे ज़्यादा प्रेरित है, तो ये बहुत ही अच्छा निर्णय है। मैं दूसरों को भी बोलना चाहूँगा कि वो भी वैक्सीन लगवाएँ और दूसरों को प्रेरित करें वैक्सीन लगवाने।
और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार ले जिन लइका मन ह बछर 2007 या फिर ओखर ले पहली जन्मे हे, वो सब्बो झन ह टीका लगवाए बर पात्र होही। नवा बछर के मिलन समारोह के मौका में प्रदेश के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ह पुलिस कर्मी मन के कारज के सराहना करिन और कहिन कि नक्सल प्रभावित क्षेत्र के लोगन मन के संग में जेन तालमेल बैठाए हे और पुलिस कर्मी मन के प्रति जे विश्वास ला बनाए के कारज करत हे वो बड़ अच्छा है। और नक्सल प्रभावित क्षेत्र मन में आज जो विकास होवत है वो हा पुलिस और प्रशासन के सहयोग ले ही संभव हो पाए है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ह कहिन कि नक्सल क्षेत्र मन में हमर पुलिस मन ह बेहतर कारज करत हवे। अब वहाँ के रहिया मन ह पुलिस मन ला अपन संगी मानथे। पुलिस मन ह अपन कैंप ले बाहर निकल के लोगन मन ले घुलत मिलत हवे और ग्रामीण मन के सहयोग करत हे।
एखर सेती अब उहाँ के लोगन मन म विश्वास जागत हवे कि पुलिस ह अब ओखर मन के सुरक्षा बर हवे। ये गोठ ला मुख्यमंत्री हा वो बेरा म कहिन जब रायपुर म पुलिस विभाग के नवा बछर के मिलन समारोह के आयोजन राखे गे रहिस। और संगे म कहिन कि राज्य म किसान मन के और जवान मन के जय जयकार होवत हे। और कहिन कि नक्सल प्रभावित क्षेत्र मन म विकास हा पुलिस और प्रशासन के सहयोग के सेती संभव हो पाए हे।
सबसे मिलकर वहाँ विकास के जो किरण वहाँ आप लोगों ने पहुंचाई है, आपके माध्यम से वहाँ तक पहुंचा है, इस कारण से भी अब लोग पुलिस को अपना दुश्मन नहीं बल्कि अपना संरक्षा, अपने सुरक्षा का एक आदर्श मानते हुए लोग अब आपसे दोस्ती भी कर रहे हैं।
यही मौका में मुख्यमंत्री हा महिला सुरक्षा बर अभिव्यक्ति ऐप ला घलो लॉन्च करिन। बिलासपुर जिला में पैरवी संस्थान दिल्ली कोती ले बीज मेला के आयोजन राखे गिस, जेमा किसान मन ला दलहन और तिलहन के बीजा बांटे गिस ताकि क्षेत्र के किसान मन ह एकर खेती करे और फायदा पावय। ए मेला में किसान मन ह बढ़ चढ़ के हिस्सा लीन और खेती किसानी के जानकारी बर बीजा के जानकारी लीन और ये मेला में सांस्कृतिक कार्यक्रम के आयोजन घलो होइस। बिलासपुर जिला में कोटा क्षेत्र के छह ठन गांव मन में दलहन और तिलहन के रकबा ला बढ़ाए बर नवा दिल्ली के एक ठन संस्थान कोती ले बीते बछर के जैसे ये बछर घलो बीज मेला के आयोजन करे गिस, जेमा पैरवी संस्थान दिल्ली कोती ले एफएओ प्रोजेक्ट कोती ले आयोजित ये मेला के माध्यम ले किसान मन ला दलहन और तिलहन के बीजा बांटे गिस। संगे मा ये मेला मा किसान मन ह परंपरागत और देसी बीजा मन ला घलो दिखाइन। ए मौका मा किसान मन ह एक दूसर के संग मा बीजा के आदान प्रदान करिन और ये बीज मेला के आयोजन मा सांस्कृतिक कार्यक्रम घलो होइस। किसान मन ह ये आयोजन के सराहना करत हुए ये आयोजन ला खेती किसानी बर बड़ फायदेमंद बताइन।
आके देखें तो बड़ा अच्छा लगे जोन बीज भंडार के जोन आज प्रदर्शनी रही से साहब मन जोन बताइन कृषि विभाग वाले आए हैं तो उनमें तो बड़ा अच्छा बताइन कि भाई पुराना पद्धति से खेती करना है, जैविक खाद से खेती करना है। जो आजकल वो खाद लिखे यूरिया उरिया छोड़ के ज़्यादा से ज़्यादा गोबर खाद के उपयोग करें ताकि खेत जो है अच्छा बने रहे और फसल भी अच्छा हो।
कार्यक्रम में राज्य समन्वयक शैलेंद्र तिवारी ह बताइन कि ये आयोजन राखे के उद्देश्य हवे कि आदिवासी क्षेत्र मन म घलो दलहनी और तिलहनी फसल मन ला बढ़ावा मिल सके।
पांच राज्यों में आदिवासी क्षेत्रों में जो चावल परती क्षेत्र हैं, जहां लोग केवल चावल ही उगाते हैं ज़्यादा, वहां पे वो चाह रहे हैं कि चावल के अलावा भी जो दलहन तिलहन का हमारा जो फसल अब लगाना बंद कर दिए हैं लोग, उसको फिर से बढ़ावा देना और जो पुराने देसी हमारे बीज हुआ करते थे आदिवासी क्षेत्रों में, उनका संरक्षण करना, क्योंकि उसमें बहुत सारे औषधि गुण होते हैं जिनको लोग अभी जानते नहीं हैं, परंतु वो बीज अब कम होते जा रहे हैं, तो वो उन बीजों को संरक्षित करने का एक ये प्रयास है। ये तीन साल का हमारा प्रोजेक्ट है, जो ये दूसरा वर्ष है।
संगवारी हो, आप मन कई ठन प्रकार के बैंक के नाव ला तो सुने होहू। ये लिस्ट में एक ठन नाव अउ शामिल हवे जेकर नाव है बर्तन बैंक। नो प्लास्टिक के अभियान ला बढ़ावा दे खातिर ये बर्तन बैंक के शुरुआत करे गे हे। जी हाँ, ले हमन हा घर द्वार में कोनो तरह के आयोजन हुआ थे या कोनो तरह के बर बिहाव हुआ थे, ओखर लिए हमन ये बर्तन बैंक ला बर्तन मंगा के उपयोग कर सकत हन और प्लास्टिक के उपयोग में कमी ला सकत हन। रायपुर के बैंक हब रुपया पैसा तक बस सीमित नहीं रह गए हे। कुछ नव प्रवर्तनशील लोगन मन ह एला बेहतर ढंग ले उपयोग करिन हे। अभी तक ले रुपया के, ब्लड के, कपड़ा के या फिर रोटी बैंक के नाव तो सुने छो हुआ अपन, फिर अब बर्तन बैंक घलो लोगन मन के सुविधा भर उपलब्ध होगे। नो प्लास्टिक अभियान ला प्रमोट करे बर सुरेंद्र बैरागी हा बर्तन बैंक के अवधारणा में कारज करत हे। सुरेंद्र बैरागी के कहना हवे कि अवैया बेरा में शहर के कई ठन जगह मन में ये बर्तन बैंक ला संचालित करे जाही।
हम बर्तन बैंक की स्थापना सन 2016 से किए हैं। इस बर्तन बैंक का उद्देश्य और लक्ष्य प्लास्टिक मुक्त भारत, प्लास्टिक डिस्पोजल थाली और गिलास को, अ, उसको चलन से रोकना, ये हमारा लक्ष्य है।
बैंक ले बर्तन लेवैया शकुंतला गुप्ता हा बताइन कि यह एक ठन बने पहल आय, एखर ले लोगन मन ला बर्तन में खर्चा करे बर नहीं लागय।
मेरे यहाँ शादी पार्टी पड़ा था और बर्थडे वगैरह था बच्चों का, तो मैं था डिस्पोजल यूज करती थी पहले, लेकिन जब मुझे पता चला कि यहाँ पे ए, बर्तन बैंक है, तो फिर मैं यहाँ आई बर्तन लेने के लिए, तो यहाँ कोई शुल्क नहीं लिया जाता है, निःशुल्क मिलते हैं बर्तन। और मैं ले जा करके इसलिए ले गई कि गंदगी ना हो, डिस्पोजल वगैरह, डिस्पोजल थाली, प्लास्टिक ये सब ना यूज किया जाए। इस कारण जो है हमने सब, सबको बहुत खुशी हुई ये बर्तन देख करके ले जा करके।
उहें ये बैंक के सदस्य मन के कहना हवे कि निःशुल्क रूप ले बैंक ले सेवा दे जात हवे ताकि ज्यादा ले ज्यादा लोगन मन ह एखर ले जुड़ सके। अब एकरे संग आज के अंक ला ही मेर विराम देथन संगवारी हो और मिलबो अवैया इतवार के इहिच बेरा मा एक ठन नवा अंक लेके। बबीता मार्कंडेला दो विदा, जय जोहार।